नमस्कार, आप देख रहे हैं Crime Tak, मैं हूं अश्विनी सिंह। सूचना सूचना केस को लेकर एक ताजा अपडेट सामने आ रहा है। आपको बता दें कि हाल ही में सूचना सेठ की पुलिस कस्टडी बढ़ी थी, जो बढ़कर 19 जनवरी तक पुलिस को दी गई है, जिसमें पुलिस लगातार उससे जांच कर रही है, पूछताछ कर रही है। हालांकि सूचना इतना कॉपरेट नहीं कर रही है, लेकिन फिर भी पुलिस के हवाले से कुछ खबरें सामने आई हैं, जिसमें आपको बता दें कि सूचना सेठ ने murder के पहले भी गोवा विजिट किया था और वो भी अकेले नहीं बल्कि अपने बच्चे के साथ। यानी ठीक 31 तारीख को, 31 दिसंबर साल 2022 को जब ईयर एंड हो रहा था, इस दौरान वो गोवा पहुंचती है अपने बेटे चिन्मय के साथ और वो फाइव स्टार होटल में बुकिंग कराई होती है, जिसमें वो अपने बेटे के साथ रुकती है और इस दरमियान वो गोवा में घूमती है और न्यू ईयर सेलिब्रेट करती है। फर्स्ट फर्स्ट जनवरी को भी वो गोवा में मौजूद होती है और पुलिस को ये खबर मिली है कि गोवा गोवा के उस फाइव स्टार होटल में वो अपने बच्चे के साथ ठहरी होती है, जिसके बाद वो 4 जनवरी को फिर अपने घर पर यानी बेंगलुरु लौट जाती है। इस दरमियान वो फिर से दो दिन के भीतर ही यानी 4 तारीख को वो गोवा से बेंगलुरु पहुंचती है। इसके बाद वो 6 तारीख को फिर से विजिट करती है। 6 से 10 जनवरी तक का उसने वीजा बुकिंग किया था उस होटल में, उस होटल का उस कमरे में जिसमें वो ठहरने वाली थी अपने बेटे चिन्मय के साथ। यानी गोवा से दो दिन लौटने के भीतर ही वो वापस गोवा के लिए टिकट कराती हैं, जिसके बाद वो अपने बेटे चिन्मय के साथ गोवा पहुंच जाती है। छह तारीख को पहुंचती है और छह तारीख के रात को ही यानी सात तारीख और छह छह के दरमियानी रात में वो अपने बेटे को मौत के घाट उतार देती है। पुलिस के हवाले से ये खबर सामने आई है, जिसमें बताया जा रहा है कि वो पहले से प्लानिंग था, क्योंकि न्यू ईयर एंड हो रहा था। इस दरमियान वो जब अपने बेटे के साथ न्यू ईयर पे आई थी वहां गोवा में, तो इसी दौरान वो क्यों दो दिन के भीतर ही वापस रिविजिट क्यों किया और इस बार उसने फाइव फाइव स्टार होटल में बुकिंग नहीं कराया था, इस बार उसने कोई छोटे से होटल में बुकिंग कराया था जो उस पर भारी पड़ गया, क्योंकि उसे लगा होगा प्लानिंग उसने पहले से की थी, ऐसा अंदेशा लगा रही है पुलिस, क्योंकि वो दो दिन के भीतर वापस से गोवा पहुंची थी। इस दौरान खुलासा हुआ है कि वो होटल में जब छोटे होटल की बुकिंग कराती है तो एक दिन ही रहती है, उसके दूसरे ही दिन वो अपने बेटे का कत्ल कर देती है, जिसके बाद वो कैब बुक करती है और कैब लेकर बेंगलुरु के लिए रवाना हो जाती है। यानी कुल मिलाकर 10 दिन के भीतर उसने दो बार गोवा विजिट किया, दो बार वो बेंगलुरु अपने घर गई। इसी दरमियान वो 6 तारीख को अपने पति वेंकट को भी मैसेज करती है और चिन्मय से मिलने के लिए वो बेंगलुरु का एक एड्रेस देती है जहां 10 बजे मुलाकात होनी होती है, लेकिन वो वहां मौजूद नहीं होती। बजाय इसके कि पति को अपने बेंगलुरु बुलाती है चिन्मय से मिलने के लिए, लेकिन खुद पहुंच जाती है बेटे चिन्मय के साथ गोवा में। गोवा के उस होटल में जहां उसने 6 से 10 तारीख तक की बुकिंग कराई थी, लेकिन वो 10 तारीख तक रुकने की बजाय वो सात तारीख सात तारीख के रात को ही वहां से एग्जिट मार देती है, निकल जाती है, चेकआउट करती है और बाकायदा एक सूटकेस लेकर निकलती है जिसमें वो अपने बेटे के शव को कपड़ों से ढककर, खिलौनों से ढककर वो कैब लेकर निकल जाती है।
पुलिस की सूझबूझ और कैब ड्राइवर की सूझबूझ ने आखिरकार सूचना को पकड़वा दिया। नहीं तो हो सकता है कि सूचना अपने बेटे की लाश को लेकर बाकायदा बेंगलुरु पहुंच जाती और कहीं ना कहीं उसने जो चिट्ठी लिखी थी आईलाइनर से उसने लिखा था कि उसका बेटा हमेशा साथ रहेगा। इसका एक ही मकसद हो सकता है कि वो अपने बेटे की लाश के साथ हो सकता है कि बेंगलुरु के घर में रखे, क्योंकि अगर उसे लाश को ठिकाने लगाना था तो इतने दूर का सफर कराना आ, सोचने वाली बात है कि कोई क्यों कराएगा। तो कहीं ना कहीं वो अपने बेटे को इतना प्यार करती थी कि वो बेटे की लाश को लेकर अपने साथ ले जा रही थी बेंगलुरु के उस घर में। फिलहाल यही अपडेट है कि वो न्यू ईयर यानी साल जब ख़त्म हो रहा था, लोग लोग अपना जश्न मना रहे थे। इसी दरमियान सूचना भी अपने बेटे चिन्मय के साथ न्यू ईयर सेलिब्रेट करने गोवा पहुंचती है। इसी दरमियान हो सकता है कि उसने प्लानिंग किया हो जिसकी वजह से वो दो दिन बाद फिर से गोवा पहुंचती है और इस बार जब पहुंचती है तो वो अकेले बेंगलुरु जाती है और बेंगलुरु अपने बेटे की लाश लेकर वो रवाना हो जाती है। तो अगर इस केस का देखें अगर तो कहीं ना कहीं प्लानिंग उसने पहले से थी की थी, क्योंकि उसके प्लान उसके दिमाग में रहा होगा तभी वो रिविजिट करती है गोवा, क्योंकि पहले न्यू ईयर सेलिब्रेट करके वो अपने बेटे के साथ फाइव स्टार होटल में तीन से चार दिन रही थी। इसके बावजूद वो वहाँ से निकलती है और घर पहुंचती है। इसके बाद दो दिन पति को मैसेज करती है, मिलने के लिए बुलाती है, लेकिन फिर भी वो इतना गुस्सा, इतना खुन्नस खाती है अपने पति पर कि अपने बेटे को ही मौत के घाट उतार देती है। और पति को, हालांकि पुलिस स्टेशन में उसने पति को भी अना बहुत चीज़ें ऐसे बोली है, उसने कहा कहीं ना कहीं बेटे की मौत के जिम्मेदार तुम हो, तुमने इस लेवल तक मुझे ला दिया कि मैं मजबूर हो गई और सारी चीज़ें हो गई। हालांकि उसने जुर्म अपना कबूल नहीं किया है, वो लगातार नकार रही है कि उसने बेटे का कत्ल नहीं किया है। उसने ये कबूल किया है कि उसने बेटे की लाश को सूटकेस में रखा है, सूटकेस में ले जाकर वो बेंगलुरु ले जा रही थी, लेकिन वो लगातार कह रही है कि बेटे चिन्मय को उसने नहीं मारा है। फिलहाल इस केस में यही है कि सूचना का एक प्लानिंग सामने आया है जिसमें कहा जा रहा है कि वो न्यू ईयर के टाइम गोवा में थी और इसके दो दिन बाद ही वो वापस गोवा विजिट करती है, जिसके बाद वो अपने बेटे को मौत के घाट उतार देती है।